Hello everyone, welcome back to our channel. This side Siddhi and आज की क्लास में मैंने जैसे आप सभी को बताया कि अब से आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर World History की सीरीज़ देखने को मिलने वाली है। तो आज की क्लास में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ कि आखिरकार हम अपने इस World History के सीरीज़ में कौन-कौन से टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज की क्लास को। तो आज की क्लास में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम अपने World History के टॉपिक्स में मैं आप सभी को क्या-क्या करवाने वाली हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे आपका जो फर्स्ट जो टॉपिक होगा वो होगा रेनेसांस यानी पुनर्जागरण के बारे में। देखो, पुनर्जागरण का जो ये टॉपिक है मैं आपको ऑलरेडी करा चुकी हूँ। इसकी वीडियो आपको मेरे World History के प्लेलिस्ट में आपको देखने को मिल जाएगी। लिंक इसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और आपको कमेंट बॉक्स दोनों में देखने को मिल जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो आपका होगा रिफॉर्मेशन यानी सुधार। ठीक है, तो यहाँ से आपके रिफॉर्मेशन से रिगार्डिंग भी मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुकी हूँ, तो अगर आपने इसको नहीं देखा है तो उसको ज़रूर चेकआउट करना। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो होगा आपका ह्यूमैनिज्म यानी मानवतावाद के ऊपर। तो यहाँ पर ह्यूमैनिज्म के बारे में मैं आपको अब करवाऊंगी, यानी हमारी जो ये सीरीज़ दोबारा से रीस्टार्ट जो हो रही है जिसमें मैंने कुछ टॉपिक्स को नहीं कवर किया था, तो वापस से मैंने World History की ये आपकी सीरीज़ स्टार्ट की, जस्ट because यहाँ पर मैक्सिमम ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्हें World History के टॉपिक्स को कवर करने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पर मैंने अब डिसाइड किया है कि आपको यूट्यूब चैनल पर ही फ्री में क्लासेस देखने को मिलेंगी, वो भी यहाँ पर जो हमारी क्लास की जो टाइमिंग होगी वो होगी नाइन थर्टी पी एम। तो सभी से सजेस्ट करूँगी जो भी चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो और Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसको ज्वाइन कर लो, ताकि जब भी World History की सीरीज़ हमारे चैनल पर इसकी वीडियो अपलोड हो, नोटिफिकेशन अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। क्लियर हो गया? क्योंकि यहाँ पर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव, कोई भी एंट्रेंस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, हर एक एग्ज़ाम के लिए ये आज की जो ये क्लास यानी जो हमारी World History की जो सीरीज़ मैं स्टार्ट कर रही हूँ, ये हर एक एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल होने वाली है। नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो होगा आपका इनलाइटनमेंट। ठीक है, उसके बाद हम आपके कवर करेंगे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। ठीक है, ये सब कुछ अभी हम कवर करेंगे। नेक्स्ट आप देखोगे, देखो जिस भी टॉपिक में आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मैंने जिस भी टॉपिक में ऐसे अंडरलाइन किया हुआ है वो टॉपिक मैं ऑलरेडी हमारे चैनल पर इसकी वीडियो में अपलोड कर चुकी हूँ। अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो ज़रूर World History की प्लेलिस्ट को चेकआउट करो, ये सारी वीडियोस प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
उसके बाद जो हमारे सारी सभ्यताएं हैं, मेसोपोटामिया की, इजिप्ट यानी मिस्र की सभ्यता, चाइना यानी कि चीन की सभ्यता, सुमेरियन, बेबीलोनियन और असेरियन, ये तीनों, ये सारी जितनी भी सभ्यताएं हैं इन सब पर मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ और आप सभी का प्यार बहुत अच्छा रहा, आप सभी का रिस्पॉन्स बहुत अच्छा रहा इन वीडियोस पर। तो यहाँ पर मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों को ये मेरी वीडियो, मेरे पढ़ाने का तरीका बहुत अच्छा लगा, इसलिए जस्ट बिकॉज आप लोगों ने इतना प्यार और सपोर्ट किया, इसीलिए मैं आप सभी के लिए world History की ये सीरीज़ को दोबारा से स्टार्ट कर रही हूँ, ताकि जिन्हें भी आपके world History में प्रॉब्लम आती है वो अब से नहीं होगी। और आप किसी भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे वो IGNOU में कर रहे हो, चाहे आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में, B H U, J N U, U G C NET, U P S C, हर जगह world History ज़रूर पूछी जाती है, बट सबको world History में ही प्रॉब्लम होता है और इसका इतना अच्छा सोर्स सबको प्रोवाइड नहीं होता है। तो ये सब आपको इसी सीरीज़ में कम्प्लीटली देखने को मिलेगा। तो डेली आपको मेरे साथ जुड़े रहना है। तो यहाँ पर रेनेसांस, आपके रिफॉर्मेशन, ह्यूमैनिज्म मैंने आपको बताया और ये सारी सभ्यताएं। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट हम आपके world History में जो टॉपिक को कवर करेंगे वो होगा आपका फ्रेंच रेवोल्यूशन, यानी हमारी फ्रांस की क्रांति को अभी मैं हम आपको आने वाले दिनों में इस वीडियो में देखने को मिलेगा। रशियन रेवोल्यूशन यानी रूस की क्रांति, तो रूस की क्रांति को बहुत अच्छे से डिटेल में मैंने इस पे वीडियो बनाई है, उसका लिंक अभी मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी कि world History के प्लेलिस्ट में कौन-कौन सी वीडियोज़ है, मैं आपको अभी इसी वीडियो में दिखा दूंगी। बिना वीडियो को स्किप करे वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहना। नेक्स्ट हम बात करेंगे कोल्ड वॉर, यानी जो हमारा शीत युद्ध था, किस वजह से हुआ था, क्या कारण था। उसके बाद नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट यानी गुट निरपेक्षता के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। उसके बाद हम आपके सारे एम्पायर यानी जो साम्राज्य है ना, उनसे रिलेटेड भी बात करेंगे। लाइक आपका पर्शियन एम्पायर, फारसी साम्राज्य, जिस पर मैं ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ। ग्रीक और रोमन एम्पायर, आप सभी के इतने ज़्यादा कमेंट्स, इतने ज़्यादा मैसेज आए कि मैम ग्रीक और रोमन साम्राज्य पर वीडियो लेकर के आइए। तो नेक्स्ट जो सबसे पहली वीडियो हम अपनी जो ये सीरीज़ स्टार्ट करेंगे, इसमें मैं आपको पर्शियन, ग्रीक और रोमन के बारे में ही करवाने वाली हूँ। क्लियर हो गया। उसके बाद नेक्स्ट जो टॉपिक हम यहाँ पर करेंगे वो होगा आपका first world war, second world war, ठीक है। और देखो फ्यूडलिज्म यानी जो सामंतवाद का टॉपिक है, इसको भी मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, world History के प्लेलिस्ट पे आप चेकआउट कर सकते हो। और नेक्स्ट जो टॉपिक हम करेंगे आपका कोलोनियलिज्म, डीकोलोनाइजेशन, इम्पीरियलिज्म यानी साम्राज्यवाद, ठीक है, ये सभी आपके world History के टॉपिक्स हैं। आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग चेकआउट करना, ये सारे टॉपिक्स आपको मिलेंगे। और एक बार आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया तो आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए आपको कोई भी कुछ अलग पढ़ने की नीड नहीं होगी, बाकी सब कुछ यहीं से कवर हो जाएगा। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे, आपका जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो है आपका इटली और जर्मनी का यूनिफिकेशन, चाइनीज़ का रेवोल्यूशन। ठीक है, चाइना के जो वॉर हुआ था उसके बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ। अफीम वॉर क्या होता है, सीनो जापानीज वॉर के बारे में करेंगे। आपके पूरे जापान के जो इतिहास है, मीजी रिस्टोरेशन, इस तारीख के जो भी हमारे टॉपिक्स होते हैं ये सब कुछ हम कवर करेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा हमारा कि साइंस और टेक्नोलॉजी की जो ग्रोथ हुई, English revolution. Next topic communalism, socialism, capitalism, very important. इससे रिलेटेड भी आपके यूपीएससी, UGCNET, चाहे आप TGT, PGT कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हो, ये सारे आपके उस world History के सिलेबस के टॉपिक्स हैं। राइज ऑफ फैसिज्म और नाजियम की बात हम करेंगे। सोवियत यूनियन को जो डिसइंटीग्रेशन हुआ, जो कोलैप्स हुआ था, वो हम बात करने वाले हैं। न्यूक्लियर आर्म रेस, तो ये जो सारे टॉपिक्स हैं इसमें से एक भी ऐसा कोई टॉपिक नहीं होगा जो आपके किसी एक भी आपने पढ़ लिया, हर एक एग्ज़ाम के world History में ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली है। ठीक है, देखो अगर हम आपकी बात करें, ये तो मैंने आपकी कुछ ही चीज़ें लिखी हैं, लेकिन हम बहुत सारे टॉपिक्स तो आपके इसी से ही कवर हो जाएंगे। तो मैंने देखो इम्पॉर्टेंट नोट यहाँ पर लिखा है कि ये जो टॉपिक है सिर्फ एक ही एग्ज़ाम के लिए नहीं, हर एक एग्ज़ाम के लिए हेल्पफुल है। तो आप कोई भी एंट्रेंस कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये कंप्लीट सिलेबस की जो सीरीज़ हम world History की स्टार्ट करने वाले हैं, इसको ज्वाइन करो, ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप्स में इसको शेयर करो ताकि और भी स्टूडेंट की हेल्प हो सके। हम और भी टॉपिक करेंगे लाइक आपका लीग ऑफ नेशन, ये जब हम आपके फर्स्ट वर्ल्ड वॉर करेंगे उस टाइम मैं आपको बताऊंगी। उस टाइम पर जो आपकी ट्रीटी हुई थी, जो समझौते हुए थे, जो संधि हुई थी ट्रीटी ऑफ वर्साई, तो वो भी हम यहाँ पर कवर करने वाले हैं। आपका इकोनॉमिक डिप्रेशन जो हमारा आया था 1929 में, इसके बारे में भी हम यहाँ पर बात करेंगे। तो ये सब कुछ मैं world History की सीरीज़ में लेकर आ रही हूँ, यूट्यूब की सीरीज़ में, यूट्यूब चैनल पर, वो भी फ्री में, क्योंकि यहाँ पर इसकी कोई Paid Classes वैसे तो है, लेकिन ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो पेड बैचेस नहीं ले पाते, तो उनके लिए मैंने यूट्यूब पर ये फ्री में आपकी सीरीज़ स्टार्ट करने का डिसाइड किया है। और आशा करती हूँ कि जिस तरीके से आप सभी ने मेरे world History के अदर वीडियोस पे इतना सारा प्यार दिया है, इस तरीके से आप मेरे इन सारी वीडियोस की जो सीरीज़ होगी इस पर भी अपना रिस्पॉन्स बहुत अच्छा देंगे। तो अगर आप सभी का रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो इसी तरीके से आपको हमारे चैनल पर ये वीडियो देखने को मिलती रहेगी। अब मैं आप सभी को दिखा देती हूँ कि world History के प्लेलिस्ट में कौन-कौन सी वीडियोस के टॉपिक्स ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोड है और कौन-कौन सी अभी हम जो बाकी के जो टॉपिक्स रह गए हैं वो हमारे जो दोबारा से मैं ये सीरीज़ स्टार्ट कर रही हूँ इसमें हम ये सारी चीज़ें देखने वाले हैं। लेकिन इससे रिलेटेड अगर आप में से किसी को कोई डाउट या क्वेरी है या हिस्ट्री की क्लासेस नोट्स अगर आप में से किसी को लेना है तो ये सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है। उसके लिए व्हाट्सअप नंबर आप यहाँ पर देख सकते हैं triple eight two nine six nine eight zero. बाकी की अपडेट आप इस नंबर पे टेस्ट के थ्रू पूछ सकते हो, कोई भी डाउट या क्वेरी हो। अदरवाइज डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक प्रोवाइड है, आप लोग उन सारे ग्रुप्स को ज़रूर ज्वाइन करना ताकि आगे की अपडेट आप सभी को मिलते रहे। अब चलते हैं आपकी world History की प्लेलिस्ट की तरफ। तो जैसे कि आप लोग अपने हमारे यूट्यूब चैनल पर आओगे, हमारा history Edupoint, तो आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हो। आपको जाना है इस प्लेलिस्ट पे, ठीक है। ये जो प्लेलिस्ट वाला जो आपको फोल्डर नज़र आ रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। जितनी भी प्लेलिस्ट बनी है वो सब कुछ आपको यहाँ पर शो कर रही है। आपको यहाँ पर जाना है कहाँ, world History के प्लेलिस्ट पे। तो world History के प्लेलिस्ट को पहले ओपन कर लेते हैं, फिर बात करते हैं। यस, तो यहाँ पर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है ये है हमारा world History. तो world History में कौन-कौन से टॉपिक्स मैं ऑलरेडी करवा चुकी हूँ उस पर बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पर हमारे Books and Authors, हमारे world History से हिस्टोरियोग्राफी से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसकी भी वीडियो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो ये सारी वीडियोस आप यहाँ पर देख सकते हो। world History के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी मैंने यहाँ पे अपलोड कर रखे हैं, आप लोग ये भी कर सकते हो, ठीक है। बात करते हैं अपने टॉपिक्स की। तो सबसे पहला टॉपिक आपको नज़र आ रहा है रेनेसांस यानी पुनर्जागरण, ठीक है। ये ऑलरेडी मैं अपलोड कर चुकी हूँ तो इसको ज़रूर देखना। उसके बाद आप नेक्स्ट वीडियो देख सकते हो फ्यूडलिज्म यानी सामंतवाद और रिफॉर्मेशन यानी सुधारक। ये वीडियो, ये तीनों वीडियोस आपको यहाँ पर नज़र आ रही है जो कि ऑलरेडी मैंने अपलोड कर दिया है। बिल्कुल नेक्स्ट वीडियो देखो जो कि मैंने आपके यहाँ पर ये ग्लोरियस रेवोल्यूशन 1688 में, ये भी एक टॉपिक है जो कि मैं मिस कर चुकी हूँ, लेकिन कोई नहीं, यहाँ पर world History की सीरीज़ में ये वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। तो ये स्टार्टिंग के चारों टॉपिक्स आपको एक साथ यहाँ पर शो हो रहे हैं। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। नेक्स्ट आप देखोगे तो आपको चाइना की सभ्यता की वीडियो, इजिप्ट यानी मिस्र की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता, ठीक है, ये सारी सभ्यता जो मैंने आपको करवाई है ये सब कुछ ऑलरेडी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद इजिप्ट की भी एरी, इजिप्ट की एरी, ठीक है, नहीं ये आपने यहाँ पर देख लेंगे। उसके बाद देखो कि मैंने आपको पर्शियन, ग्रीक और रोमन एम्पायर से रिलेटेड और फ्रांस, रशिया, अमेरिका रेवोल्यूशन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करवाए हैं। ठीक है, क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी इस पे कराए। अगर आप किसी कॉम्पिटेटिव एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। अदरवाइज इनसे रिलेटेड वीडियोस यानी इस टॉपिक्स को अब मैं आपके सामने लेकर के आने वाली हूँ। उसके बाद देख सकते हो चाइना सिविलाइजेशन को डिटेल में पूरे एक घंटे की क्लास है। आप लोगों का प्यार रिस्पॉन्स बहुत अच्छा रहा। बेबीलोनियन साम्राज्य, ठीक है, सुमेरियन आप देख सकते हो, ये बहुत डिटेल में समझाया हुआ है, जो कि इसकी वीडियो यूट्यूब पर बहुत रेयर मिलती है। और नेक्स्ट वीडियो आप देख सकते हो आपका असेरियन एम्पायर, ठीक है, सब कुछ आपको यहाँ मिल जाएगा। फ्यूडलिज्म इन मेडिएवल यूरोप को मैंने इस फ्यूडलिज्म सामंतवाद को आप देखोगे तो इससे बाहर कुछ पढ़ने की आपको नीड नहीं होगी, इस एक ही वीडियो से आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट जो लास्ट है वो है आपका रशियन रेवोल्यूशन यानी रूस की क्रांति। तो यहाँ पर मैंने आपको पहले भी कहा था कि जितने भी मैं टॉपिक्स ऑलरेडी world History के कुछ टॉपिक्स मैं अपलोड कर चुकी हूँ, आप लोग इसको ज़रूर यहाँ पर चेकआउट करना। और अगर आपके अकॉर्डिंग लगता है कि मैंने world History में जो अभी आपको सिलेबस कराया है, तो जैसे कि सारे जो टॉपिक्स मैंने आपको बताए हैं, अगर आपको लगता है कि मैंने कोई टॉपिक स्किप कर दिया है तो आप कमेंट के थ्रू मेंशन कर सकते हैं, तो मैं वो सारी चीज़ें भी यानी वो टॉपिक्स भी हमारे इस सीरीज़ में ऐड कर दूंगी। अदरवाइज़ अभी जो हमारा मेन फोकस है अपने एग्ज़ाम के लिए, ये सारे टॉपिक्स मैं आपको करवाने वाली हूँ। और जिन भी सिलेबस के नीचे मैंने अंडरलाइन किया है इसकी वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, इसकी पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी। जो मैंने सारे सिलेबस मेंशन किया है, मेरे Telegram channel को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मैं प्रोवाइड कर दूंगी। और इससे रिलेटेड कोई डाउट या क्वेरी है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Paid Classes Notes किसी को चाहिए हिस्ट्री से regarding ancient medieval modern world, तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आशा करती हूँ कि आप लोगों का इस रिस्पॉन्स इस world History की सीरीज़ में बहुत अच्छा रहेगा और ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि हम इसमें बहुत बेसिक से बहुत ईजी तरीके से करने वाले, ताकि कोई ऐसा स्टूडेंट हो जो हिस्ट्री बैकग्राउंड से नहीं भी होगा तो भी उन्हें ये सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। ओके स्टूडेंट, तो यहाँ से कल से हम स्टार्ट करेंगे अपनी सीरीज़ को। तो अपनी सीरीज़ स्टार्ट करने से सबसे पहला हमारा जो उद्देश्य होता है वो है आपका टॉपिक्स। तो आज की क्लास में मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया, कल की क्लास में मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी आपके पर्शियन, ग्रीक और रोमन एम्पायर। ठीक है, इसी तरीके से हम वन बाय वन आपके सारे टॉपिक को कवर कर लेंगे और world History के सीरीज़ को कंप्लीट करेंगे। तो इस पूरी कंप्लीट सीरीज़ में आप लोग अपना साथ, अपना सहयोग मेरे साथ बनाए रखना, ताकि हम इस पूरे सीरीज़ को कंप्लीट कर सकें। तो चलिए स्टूडेंट, आज की क्लास में बस इतना ही। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.